इस वीडियो में आप लोगों को Google Recapture किस तरह से साइट पर यूज करते हैं, वो मैं बताने वाला हूँ, उससे पहले मैं आप लोगों को बता दू कि जो हम लोगों का जो वेब डेवलमेंट का जो सीरीज होने वाला है, फ्रंट इन बैक इन का, वो वीडियो आपके 15 जैनवर से आने स्टार्ट हो जाएंगे, तो प्लीज उससे वाच किजिएगा और अपने फ्रेंड्स वगरा के शेर किजिएगा, तो चलिए इस प्रोजेक्ट को हम लोग देखते हैं, हेलो एव्रीवन, दिस वीडियो में मैं आप लोगों को Google Recapture किस तरह से वेब साइट में एमब यहां पर यूजर जो है, वो साइन अप करेंगे, once they are verified by Google Recapture, और यहां पर मैंने यहां पर एक database बनाया है, Recapture नाम से, और उसके अंदर मैंने एक table बनाया है, Users, तो जब भी साइन अप होगा, तो यह हमारा database जो है, वो फिल हो जाएगा user की data से, अब यहां पर code में मैंने index dot html page बनाया है, server dot php page बनाया है, जिसमें मैं हम लोग logic लिखने वाले है, ताकि database query हो सके, after validation की जो recapture था, वो successfully valid था, अब यह जो है dbc, यह आपका database connection dot php, और यहां पर मैंने database zone use किया, वो recapture किया है, जो कि मैंने यहां पर आपको बना करके बताया है, और यह जो भी फाइ css framework use करना हूँ, तो यह जो file है, आपका, यह metalized css का css cdl link है, और यह आपका font icons का है, google font icon, और यह आपका jqueryd का है, और यह आपका metalized css का javascript का file है, और यहां पर मैंने एक form field बनाया है, ताकि यह लोग user को username का field और email का field दे सके, और यहां पर मैंने एक button बनाया है, तो य यहां पर मैंने क्या किया, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको field, जो भी आपका form field है, उसके अंदर आपको एक token, basically जो google आपको देगा, वो आपको यहां पर डालना है, ताकि यह पता चल सके, कि जो data आ रहा है, जो validation होना चाहिए था, वो correct page से हो रहा है, तो उसके process हो जाएगा, तो सबसे पहला जो link है, google recapture का, उसको आपको click करना है, अब यह आपका admin panel है, जहां पर आपको google recapture के control आपको मिलेंगे, यहां पर आप site add कर सकते हो, delete कर सकते हो, secret key आप यहां से ले सकते हो, तो अगर आपको new site add करना है, तो आपको plus icon पर create करना है, और फिर य 2 जो है काफी अच्छा है, और हम लोग इसे use करने वाले है, और जो challenge हम लोग देने वाले users को वो है, I am not a robot, तो मैंने इसे choose कर लिया, अब यहां पर आपको domain name add करना, अगर आप यह domain name add नहीं करोगे, तो जो registration है, वो valid नहीं हो पाएगा, क्योंकि google के आप इस पर click करोगे, तो बताएगा कि बस यही site से वो request को allow करेगा, तो यहां पर आपको domain name दे देना है, तो suppose मेरा domain name है codelps.com, तो मैं यहां पर डाल देता, यहां पर आपको domain name डाली की ज़रूत नहीं, यहां पर बस project का नाम डालो, और फिर आपको honor तो आप होई, और फिर आपको यहां पर accept कर करूंगा, और फिर मैं यहां पर settings पर जाओंगा, मुझे local host के setting का details चाहिए, और मुझे recapture keys पर click करना है, तो अब आपको यहां पर 2 keys मिलेंगे, एक मिलेगा आपको side key, और एक मिलेगा आपको secret key, तो side key जो है, वो आपको front in में, that is, आपको form में दिखाना है, users को, तो मैं क् करता हो, यहां पर side key को तो मैं copy कर लिया हूं, और यहां पर आपको एक particular dip बनाना है, क्योंकि जहां पर जो Google है, वो users को, जो Google recapture का जो box होता है, जिसमें images दिखते हैं, वो दिखाने वाला है, तो इसलिए आपको एक dip बनाना पड़ेगा, और उसको एक class देना पड़ेगा, और जो class का ना में वो बहुत special है, आप इसे गलत मत करना वरना यह load नहीं होगा, तो आपको class देना है G, that is Google, G for Google recapture, और फिर आपको एक field set करना है data site key, और फिर यहां पर आपको अपना secret site key देना है, जो आपको admin panel से मिला था, और गौर कीजिएगा, यहां पर आपको site key देन है, और जो server secret की है, वो हम लोग server में use करने वाले है, server.php पर, तो क्या करेगा Google इस class को देखेगा, और यहां पर हमारे लिए वो जो box है, वो हमें बना के देदेगा, तो चलिए हम लोग अपने front end को load करते हैं, तो अब यहां पर कुछ नहीं आएगा, क्यूंकि Google के server को हम ल यहां पर मैंने एक link ले रखा है, यह script tag में है, तो यह जो file है, आपको मिल जाएगी, इसलिए मैं इसके बारे में कुछ बता नहीं रहा हूँ, तो यह basically एक link है, जहां पर आप Google को request करोगे, तो वो जी recapture वाली class में, overwrite करके आपको recapture देगा, तो आप देख सकते हूँ, यह हमारे पास recap चाह चुका है, अब जब हम लोग यहां पर value डालने वालने हैं, और इसे click करने वालने हैं, और जब sign up करेंगे, तो basically server.php पर जाके सब हमारा logic check होगा, तो चली हम लोग server.php पर हम लोग अपना logic लिकते हैं, तो सबसे पहले मैं यहां पर include once करके, जो मैंना dvc php file है, क्योंकि मुझे database connection करना है, इसलिम यहां पर save कर लेता हूँ, और फिर यहां पर सबसे पहले मुझे check करना है, if it's set, क्योंकि हम लोग post method से use करने वाले है, post method हमारा जो form है basically, जो form है आपका, वो post method यूज़ कर रहा है, और इसका जो action attribute है, वो है server.php, इसलिए हम लोग server.php में dollar post, जो आपका super global है, उसको access करेंगे, और सबसे पहले हम लोग check करेंगे, कि sign up जो button है, वो click हुआ था की नहीं, अगर हुआ था, तो हम लोग process करेंगे request को, else हम लोग इसे बाहर fake देंगे, क्योंकि वो ऐसे ही हमारे site पर घोम फिर के आ जा रहा है, तो हम लोग location कर देंगे, आपका index.html, अब यहाँ पे सबसे पहले, मुझे check करना है, कि जो Google का, recapture का जो box था, क्या वो set हुआ था, क्या वो click हुआ था, तो क्या करता है Google, जैसे कि आपने यहाँ पे recapture जो आपने class दिया है, उसको यह पूरा override कर देता है, और यहाँ पे वो अपने code, जो भी है HTML के वो डाल देता है, तो जो field आपको check करना है, वो है आपका, जी, that is for Google, जी, recapture response, ओके, तो आपको क्या करना है, if, it's set, कौनसी field, dollar post में आपको check करना है, जी, recapture, response field, right, अगर यह field, set है, तो हमारा जो Google recapture था, वो काम किया था, वो load किया था, और user ने उसको hopefully click किया होगा, और आप पुछोगे कि यह अचानक से नाम कहां से आ गया, तो मैं आपको बता रहा हूँ, देखे, आप एक div बना रहे हो, और उसको class दे दे रहे हो, ताकि Google इस div को render करे, और जो इस request से ज की recapture response, इसलिए हम लोग इसे access कर पा रहे है, अब मैं क्या करता हूँ, अगर यह ऐसा हो गया होगा, तो मुझे request करना है Google को, ताकि वो authenticate कर सके, कि हम लोग सही page से आये थे, और सही page पे हमारा authentication हो रहा है, तो उसके लिए आपको Google को फिर से request करना पढ़ेगा, और उससे पह copy secret की है, वो आपको copy कर लेना है, तो चलिए मैं से copy कर लेता हूँ, और यहाँ पर अपने value को override कर देता हूँ, तो हमारे पर secret की आ चुका है, अब मुझे Google को इस secret की से request भीजना है, तो सबसे पहले तो हमें किस link पर भीजना है, वो मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हो, हम लोग Google के एक recapture API, site verify, उस वारे request पे बेज रहे हैं, और फिर secret की हम लोग अपना डाल रहे है, और जो भी हमारा response आया था, front end से, वो हम लोग यहाँ पर डाल रहे है, और फिर जो भी response आएगा, हम लोग उसे एक variable में store कर लेंगे, क्योंकि हम लोग इसी variable को access करके check करेंगे, कि Google ने क्या response दिया है, क्या हमारा जो sign up था, user ने क्या, वो successful था कि गलत था, तो सबसे पहली बात जो है, यह जो value आती है, यह basically JSON में आती है, तो हमें इसे JSON से पहले decode करना पड़ेगा, तो मैं एक variable बना लेता हूं, that is response, और फिर मैं यहाँ पर कर देता JSON decode, JSON decode है, PHP में function है, जो कि basically JSON value को, जो normal object या फिर array होता है, PHP में उसमें connect कर देती है, अब मैं यहाँ पर आपको check करूँगा, कि if जो response हमारा set हुआ है, जो भी हमारा response field है, क्या उसके अंदर success message, success field है basically, वो 1 है या फिर 0 है, क्योंकि अगर वो 1 है, तो user तो हमें Google बता रहा है, कि जो भी आपने किया है, वो सही है, अगर नहीं हो रहा है, तो हम लोग फिर से उस index.seml page पर भेज देंगे, और अगर हो जा रहा है, तो हम लोग यहाँ पर $sql, that is insert into, right, और फिर हम लोग insert into, क्या करेंगे, users, और फिर किस-किस field में हम लोग insert करने वाले है, username में करने वाले है, और email में करने वाले है, और फिर हम लोग values पास करने वाले है, आपका ये वाला, जो कि हम लोग यहाँ पर देखने वाले है, तो value हमारे किस field में आ रहा होगा, $post में आ रहा होगा, और किस-किस नाम से आ रहा होगा, एक email नाम से आ रहा होगा, तो मैं दो फिल्ड बना लेता हूँ, dollar username equal to dollar post और फिर मैं इसका जो identifier है वो दे देता हूँ, उसी तरीके से मैं इसे same चीज कर देता हूँ आपके email के लिए, तो मैं इसे email कर देता हूँ, तो अब हमारा जो भी username है और email है दोनों आ चुका है, आप चाहो तो यहां पर sanitize कर सकते हूँ, क्योंकि जो user से data आ रहा है वो गलत हो सकता है, उसको आपको sanitize करना चाहिए, तो मैं अभी कर देता हूँ, ताकि मैं नहीं चाहता हूँ कि कोई मेरे code को ऐसे ही बस paste कर दे और बाद में कुछ दिकत हो, तो मैं सबसे पहले इसे HTML entities में convert कर देता हूँ, ताकि जो भी script tag को अगरा है, वो HTML code में convert हो जाए, और फिर मैं यहां पे dollar username, dollar email, सबसे पहले हम लोग email को वो कर रहे है, तो इसलिए में email पास कर देता हूँ, और similar तरीके से मैं आपका, जो user name है, वो भी पास कर देता हूँ, उसी तरीके से आप my school area escape string को भी use कर सकते हूँ, my school area escape string, उसको भी आप कर लेना, और इसके लिए आपको dollar con variable pass करना पड़ता है, और फिर जो भी user, जिस भी field को आप validate करना चाहते है, तो username को suppose, और फिर आप इस value को same फिर से username में रख लेना, अभी के लिए मैं छोड़ देता हूँ इसे, और फिर हम लोग अपने value को database में डाल देते हैं, तो that is my school life, query, और फिर मैं यहाँ पर सबसे पहले आपको connection object pass करना पड़ता है, फिर जो दूसरा object होता है, वो आपको skill pass करना रहता है, अब मैं check करता हूँ, अगर यह सब चीस सही हुआ है, that is, अगर data चली गई है database में, तो मैं यहाँ पर echo करवा देता हूँ, echo, क्या करवा देता ह हूँ, success, right, else में क्या कर देता हूँ, echo, something went wrong, simple, right, तो चली इसे देखते हैं हम लोग, और hopefully यह काम करना चाहिए, तो मैं सबसे पहले विवेक यहाँ पर डाल देता हूँ, और फिर मैं यहाँ पर अपना email डाल देता हूँ, और मैं इसे I am not reward कर देता हूँ, और फिर मैं इसे sign up कर देता हूँ, तो देखे, success हो गया है हमारा message, मैं यहाँ पर थरो सा reload कर देता हूँ, और यहाँ पर आपको data आ जाना चाहिए, basically, तो आप देख सकते हो, विवेक और email, और registration time मैं ने इसे already set करके रखा था, SQL में आप set कर सकते हो, default timestamp, तो इसलिए यह timestamp मुझे 531 दिखा vendor कर सके, और फिर server में आपको, अपने secret key से Google को request करना रहता है, और फिर जो आपको value, Google return करता है, उसको आपको बस check करना रहता है, अगर वो success है, तो हमारा सही हो रहा है, वरना गलत हो रहा है, तो मैं देखिए, आपको बताता हूँ, यहाँ पर, मान के चलिए, मैं यहाँ प मैं यहाँ पर इसे विवेक, डाल देता हूँ, और फिर मैं यहाँ पर फिर से वह user dream डाल देता हूँ, और फिर मैं इसे sign up करूँगा, तो आप देखना, कुछ नहीं हुआ, क्यों, यह क्योंकि कुछ गलत हो गया था, आपको check करना है, तो मैं क्या करता हूँ, जो आपका, यह field है, that is response वाला, तो यह response वाला field है, इसका else पाट यह है, तो मैं यहाँ पर header करने की बज़ा मैं कर देता हूँ, sorry, something went wrong, तो चले फिर सही से try करते हैं हम लोग, तो मैं यहाँ पर विवेक डालता हूँ, और फिर मैं यहाँ यहाँ पर विवेक 123 डाल देता हूँ, और मैं से load कर देता हूँ, फिर हम लोग sign up कर रहे हैं, तो फिर आप देख सकते हो, sorry something went wrong, तो basically यह पूरे अच्छे से काम कर रहा है, बस इतना ही है, और इसका जो भी code है, आपको मिल जाएगा, description में लिंक आपको मिल जाएगा, तो hopefully आपको समझ में आया होगा, कि क्या हो रहा है, अगर वीडियो अच्छा लगा है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और अपने फ्रेंड को ये वीडियो शेर कर सकते हो, क्योंकि किसी को मदद मिल जाएगी, so till then take care, this week sign off.